नमस्कार दोस्तों, IGNOU यानी कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के तरफ से ग्रुप सी लेवल की नई भर्ती आई हुई है दोस्तों। अगर आप मेल फीमेल कोई सा भी कैंडिडेट हो, चाहे आप पीएच कैंडिडेट हो यानी कि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, अगर आप ट्वेल्थ पास हो ना, ओनली बारहवीं पास हो, चाहे कोई सा भी स्ट्रीम से, चाहे आप साइंस से या फिर आप, आप दोस्तों आर्ट्स से या कॉमर्स से, कोई सा भी स्ट्रीम से अगर आप बारहवीं पास हो ना, आप इस भर्ती के लिए, इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो दोस्तों। तो इसी नॉन टीचिंग पोस्ट का ए टू जेड जानकारी, selection process, syllabus, fees, age criteria, सब कुछ आसान भाषा में बताने वाला हूं। साथ ही साथ आपका एग्जाम, आप कौन सा सेंटर लोगे ये भी बता दूंगा दोस्तों कि इसमें एग्जाम सेंटर कहां कहां है, ये भी आप लोगों को इसी वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। आप पूरा देख लीजिएगा दोस्तों, ए टू जेड सब कुछ डाउट आप लोगों को क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले एक बार फिर से बता दूं, IGNOU यानी कि इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से non teaching group C level की भर्ती आई हुई है, जिसका अप्लाई डेट 1 दिसंबर 2023 से स्टार्ट हो गई है और 21 दिसंबर 2023 इसका लास्ट डेट है। सबसे बेस्ट नौकरी बोला जाए तो यही है, सेंट्रल गवर्नमेंट की होने वाली है दोस्तों। टोटल पोस्ट की बात करूं तो इस भर्ती में, IGNOU की भर्ती में टोटल 102 पद है। हालांकि 102 पद है, लेकिन आप ये मत सोचिएगा कम सीट है, 102 बहुत होता है दोस्तों। अगर आप 12वीं पास हो तो एक अच्छा मौका है आप सभी के पास। इसमें कटअप भी कम जाती है। ये साल का दूसरा भर्ती है, इससे पहले जनवरी या फरवरी के माह में ये वैकेंसी आई हुई थी, लेकिन अभी फिर से आ गई दोस्तों साल के अंत में। तो ये आप लोगों के लिए एक खुशखबरी है, ठीक है। एज यानी कि उम्र 18 से 27 साल के कैंडिडेट हो तो आप एलिजिबल हो। कुछ पोस्ट में 18 से 30 साल की कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट हैं, एससी एसटी कैंडिडेट है, तो 5 साल की जो एज पर गवर्नमेंट के नियम के अनुसार छूट मिलता है वो मिलेगा। ओबीसी है तो 3 साल की आपको एज में छूट मिलने वाली है दोस्तों, ठीक है। योग्यता जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया है वीडियो की शुरुआत में कि अगर आप केवल और केवल 12वीं पास हैं, आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसमें कौन कौन सा पद पे भर्ती आया है ये सबसे पहले आपको जानना जरूरी है, और कितना पद है कौन सा कैटेगरी में। जैसे सभी को पता है general, EWS, OBC, SC, ST, तो इसमें कितना पद है ये आप लोगों को बता देता हूं। तो सबसे पहले जो पहला पद है दोस्तों जूनियर असिस्टेंट का, नाम जूनियर असिस्टेंट है, लेकिन ये मत सोचिएगा कि कॉलेज पास है, आप 12वीं पास हो, आप एलिजिबल हो। और इसमें जनरल कैटेगरी कैंडिडेट के लिए 19 पद है, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 पद है दोस्तों, ओबीसी के लिए 14 पद है, ठीक है, एससी के लिए 8 पद है, एसटी के लिए 4 पद है। टोटल हो जाता है जूनियर असिस्टेंट में पचास पद दोस्तों, ठीक है। टोटल जूनियर असिस्टेंट में कितना हो जाता है? पचास पद। अब इसके बाद दूसरा आ जाता है दोस्तों स्टेनोग्राफर। इसका भी क्वालिफिकेशन आप बारहवीं पास हो, आप एलिजिबल हो, लेकिन आपको क्या करना है दोस्तों, अभी आपके पास समय है। आप अगर दो से तीन महीना भी जाकर के कोई टाइपिंग सेंटर वगैरह में जाकर के आप प्रैक्टिस करते हो ना, तो आप आसानी से इसका टाइपिंग टेस्ट पास कर लोगे, ठीक है। तो इसमें जनरल में तेईस साल है, सॉरी तेईस पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस में पांच है, ओबीसी में चौदह है, एससी में सात है, एसटी में तीन पोस्ट, टोटल बावन पोस्ट है दोस्तों। और टोटल मिलाकर के एक सौ दो पदों पे भर्ती आई हुई। ऑल इंडिया के candidate, male female PH candidate सब कोई एलिजिबल है इस पोस्ट के लिए, ठीक है दोस्तों। फीस के बारे में बता दूं, आखिर इसमें कितना फीस रखी गई है, तो आप लोगों को बता दूं, अगर आप जनरल कैंडिडेट है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है या फिर ओबीसी कैंडिडेट है तो हजार रुपए फीस रखी गई है, ठीक है। आपके पास एक हजार रुपए आप एलिजिबल हो। लेकिन एससी, एसटी और ऑल कैटेगरी के जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कोई सभी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट है तो उसको छह सौ रुपए फीस है। लेकिन अगर आप फीमेल पीएच कैंडिडेट हो यानी कि विकलांग कोटा के कैंडिडेट है तो आपको जीरो जीरो रुपया फीस देना है दोस्तों, ठीक है। और ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, ठीक है। तो आप अगर देख रहे हो मुझे वीडियो तो जरूर अगर आप एलिजिबल हो तो ऐसे पदों पे जरूर फॉर्म फिल किया करो, क्योंकि वर्क इसमें उतना ज्यादा रहता नहीं है। और देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, यूनिवर्सिटी के अंतर्गत दिल्ली में आपको रह करके नौकरी है, इससे अच्छा चांस आपको क्या मिलेगा दोस्तों। हो सकता है इग्नू का बहुत जगह सेंटर है, स्टडी सेंटर, वहां पे आपको पोस्टिंग दे दे, आपके घर के नजदीक आप आ जाओ, तो इससे बढ़िया चांस आप लोगों को नहीं मिलेगा, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट बोलते हैं सर अपना मोबाइल नंबर आप देते नहीं हो, देते नहीं हो, तो मैं हमेशा बता दूं अपना मोबाइल नंबर मैंने डाला था पर्सनल, लेकिन मुझे स्पैम कॉल बहुत आने लग गया। वो जो ट्रू कॉलर में रेड कलर का शो होता है ना दोस्तों, ऐसा स्पैम कॉल, कोई वन फोर डिजिट से कोई नंबर स्टार्ट होता है क्या, ऐसे ऐसे बहुत सारा कॉल आने लग गया, लोन ले लो सर, दुनिया भर का मतलब कॉल आने लग गया। इसलिए दोस्तों वो भी बारह बजे रात तक कॉल आता था। इसके लिए दोस्तों मैंने देखिए मैं अपना नंबर हटा दिया हूं, लेकिन मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाकर के आप मैसेज कर सकते हो, या फिर मेरा यूट्यूब चैनल का नाम janmejay classes है, यहां से इस नाम से आप सर्च कर सकते हो दोस्तों टेलीग्राम में, तो वहां से आप मैसेज कर सकते हो। साथ ही साथ एक चीज और दोस्तों, आप मुझे मेल भी कर सकते हो अगर कुछ प्रॉब्लम है तो, ठीक है। चलिए अब इस भर्ती का दोस्तों आगे का बता दूं सैलरी कितना मिलेगा। तो सैलरी इसमें अगर आप जूनियर असिस्टेंट के पोस्ट पे अप्लाई करते हैं तो आपको उन्नीस हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ, ये उन्नीस हजार नौ सौ बेसिक सैलरी है। इसके बाद छियालीस परसेंट डीए आपका, सोचिए थर्टी प्लस जाने वाला है, जो भी अनाउंस वगैरह दुनिया भर का मिला करके थर्टी प्लस आपका in hand salary group C level की पोस्ट है, नॉन टीचिंग पोस्ट है हालांकि, ठीक है। दूसरा स्टेनोग्राफर में पच्चीस हजार पांच सौ से इक्यासी हजार एक सौ।
अच्छा खासा सैलरी है भाई, जरूर जो भी कैंडिडेट मुझे देख रहे हैं, अगर आप एक से दो महीना अगर टाइपिंग में आप दे सकते हो तो अभी आपके पास टाइम है, कल ही परसों जब भी फॉर्म भरते ही आपको टाइपिंग सेंटर में जा करके टाइपिंग सीखना स्टार्ट कर दो, चाहे आप मेल हो फीमेल हो कोई भी कैंडिडेट हो, सबसे बेस्ट नौकरी फीमेल के लिए तो सबसे बेस्ट नौकरी है दोस्तों, ठीक है। अगर आप फीमेल कैंडिडेट कोई मुझे देख रहे हैं ना तो सबसे बेस्ट नौकरी है फीमेल के लिए, ठीक है, ऑफिस वर्क वाले हैं। दूसरा, इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, तो सिलेक्शन प्रोसेस बता दूं दोस्तों, रिटन एग्जाम है, स्किल टेस्ट है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, प्लस मेडिकल है। अब देखिए, कोई सा भी नौकरी, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, डीवी होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता ही है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा ही दोस्तों, मेडिकल होगा ही, ठीक है, तो घबराना आपको नहीं है। इसके बाद इसमें सिलेबस क्या रहेगा ये आप लोगों को बता देता हूं। तो देखिए, सिलेबस जूनियर असिस्टेंट और साथ ही साथ स्टेनोग्राफर दोनों का सिलेबस सेम है। दोनों में ही दोस्तों 150 क्वेश्चन आएगा, 150 मार्क्स का आएगा। मैथ्स का दोस्तों इसमें 30 क्वेश्चन रहेगा, रीजनिंग का 30 क्वेश्चन रहेगा, हिंदी और इंग्लिश ये लैंग्वेज टेस्ट है तो आप हिंदी में भी पेपर दे सकते हो, इंग्लिश में भी, और ये दोनों भाषा का पेपर है तो इसमें 30 क्वेश्चन आएगा, जनरल अवेयरनेस का 30 क्वेश्चन आएगा, कंप्यूटर नॉलेज का 30 क्वेश्चन आएगा, टोटल 150 क्वेश्चन होता है दोस्तों। और इसका ऑनलाइन मोड का है, यानी कि सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, लेकिन आपको दो लैंग्वेज में मिलेगा पूरा क्वेश्चन। एक तो आपको हिंदी में मिलेगा, हिंदी, ठीक है, दूसरा आपका इंग्लिश, ठीक है। ये दोनों मोड में आपको ये पेपर देखने को मिल जाएगी जब आप पेपर दिलाने जाओगे तब दोस्तों, ठीक है। अब इसका सवाल आ जाता है सर स्किल टेस्ट कैसे होगा? तो स्किल टेस्ट सबसे पहले जूनियर असिस्टेंट का मैं बता रहा हूं, आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइपिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 35 वर्ड पर मिनट हिंदी में, इंग्लिश में 40 वर्ड पर मिनट। तो मेरा आप लोगों को सलाह है, आप टाइपिंग अगर करते हो, जैसे कि मैं भी टाइपिंग आता है मुझे हिंदी में, तो हिंदी टाइपिंग में क्या है, हिंदी में ना एक दो वर्ड भी लिखोगे ना तो दो चार टाइपिंग करना है। जैसे कि मेरा अगर नाम लिखोगे ना हिंदी में, तो वो अगर हिंदी में पांच दस बार ऐसे दबाना पड़ेगा मेरा पूरा नाम लिखने में, मतलब। और अगर वही आप इंग्लिश में लिखोगे, एग्जाम्पल बता रहा हूं, तो आपको कम कीवर्ड में आप लिख लोगे, तो इससे आपका इंग्लिश टाइपिंग फास्ट हो जाती है। तो मेरा सलाह यह है, जब भी आप कोई सभी एग्जाम देते हो जहां पे टाइपिंग का टेस्ट हो, तो आप हिंदी में मत दो। हाँ, हिंदी का नॉलेज रखो, लेकिन हिंदी में अगर ऑप्शन हिंदी और इंग्लिश दोनों का है तो इंग्लिश ही प्रीफर करो, ठीक है। तो इंग्लिश में आपको, हालांकि आपको 40 वर्ड देख करके आप डर रहे हो, लेकिन आप इंग्लिश में अगर ट्राई करते हो ना, तो आपका प्रैक्टिस अगर दो महीना एक महीना भी अगर प्रैक्टिस करते हो ना, तो आप अपने बुक के सामने रख दो, कोई सा भी इंग्लिश का बुक, बच्चों का इंग्लिश का बुक ले लो, वहां का कोई सा भी लेसन है, पोएम है, उसको फटाफट फटाफट अगर टाइपिंग करना चाहोगे ना, तो आपका सीख लोगे एक से डेढ़ महीना, ठीक है। मैंने हिंदी टाइपिंग सीख लिया है, इंग्लिश टाइपिंग सीख लिया, मतलब बहुत पहले ट्राई किया था जाकर के सेंटर में, एक महीना गया था मैंने सीख लिया था। अगर आप एक महीना ट्राई करोगे ना, आपके पास कंप्यूटर नहीं है, मोबाइल है, तब भी आप हिंदी टाइपिंग या इंग्लिश टाइपिंग सीख सकते हो दोस्तों ऑनलाइन। एक बस आपको कनेक्टर लेना पड़ेगा और एक आपको कीबोर्ड लेना पड़ेगा, उसी से आप सीख सकते हो दोस्तों, ठीक है। ये तो रही आपका जूनियर असिस्टेंट। अब आ जाता है आपका स्टेनो। स्टेनो का आपका टाइपिंग दोस्तों 80 वर्ड पर मिनट है, लेकिन आपका क्वालिफाइंग है जो इसी का हिंदी 35 वर्ड, इंग्लिश 40 वर्ड, यही है। आप नोटिफिकेशन में जाकर के पूरा पूरा देख सकते हो। नोटिफिकेशन मैंने टेलीग्राम चैनल में डाल दिया है ऑलरेडी दोस्तों, ठीक है। साथ ही साथ इसके अप्लाई कैसे करना है ये भी टेलीग्राम चैनल में तो अलग डाला है, लेकिन, लेकिन मैंने डिस्क्रिप्शन में अप्लाई का लिंक दे दिया है। आप अपने मोबाइल से step by step form fill कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। अब इसमें एग्जाम सिटी कहाँ देगा, आखिर सबका सवाल रहता है कि सर हम पेपर दिलाने चले जाएंगे लेकिन हम फीमेल कैंडिडेट है, हम एग्जाम सेंटर कहाँ पे रहेगा, ऐसे बोलते हैं। तो उन सभी के लिए बता दूं, पहला तो कोलकाता में होने वाली है जो वेस्ट बंगाल के अंतर्गत आती है, दूसरा गुवाहाटी में, तीसरा दिल्ली में, चौथा चेन्नई में, पांचवा मुंबई में। इन पांचों जगह पे इसका एग्जाम सेंटर रखी गई है दोस्तों। तो इन पांचों जगह में आप देख सकते हो आपके घर के नजदीक कौन सा जगह है, उसके आधार पे आप अपना एग्जाम सेंटर चयन कर सकते हो। और एक चीज आसानी से मैं बता दूं, आप इस फॉर्म को ना अपने मोबाइल से फिल कर सकते हो। आप मोबाइल से फिल कर सकते हो, ठीक है। लेकिन देखिए बहुत सारे कैंडिडेट का यह सवाल रहता है, सर हम फोटो को केबी में कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं, जो जैसे कि एग्जांपल बता रहा हूं 20 केबी के अंतर्गत चाहिए तो हम कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। तो आपको सिंपल सा एक तरीका बता दूं, गूगल में आप सर्च कर दीजिए हाँ जेपीजी रिसाइजर, तो उसमें जाकर के आप रिसाइज कर सकते हो। 100 के आपको 10 केबी का भी अगर फोटो बनाना है, सिग्नेचर बनाना है, तो वहां से आप जा करके अपना कन्वर्ट कर सकते हो। बहुत सारा वेबसाइट है, वहां से जाके कन्वर्ट कर सकते हो। सरकारी एग्जाम वेबसाइट है, वहां पे जाकर के भी आप कन्वर्ट कर सकते हो। ऐसा बहुत सारा वेबसाइट है दोस्तों जहां से जाकर के आप अपना फोटो का जो साइज है ना वो कम या फिर ज्यादा कर सकते हो। तो इस बात का घबराना नहीं। या फिर आप व्हाट्सएप में भी अगर फोटो सेंड करते हो किसी अपने दोस्त को, तो वो भी उसका साइज जो है कम हो जाता है। तो ये बात आप लोग जान लो, फोटो से कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने मोबाइल से फॉर्म फिल कर सकते हो। इससे क्या होता है, आपका जो 100 रुपया जो फिल करने वाले ने जो चार्ज करता है वो आपका कम होगा, ठीक है। तो ये थी इसकी बेसिक जानकारी दोस्तों, टोटल मैंने बता दिया। किसी भी प्रकार का आपको समस्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, फॉर्म फिल करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। साथ ही साथ अगर आप मोबाइल से फॉर्म फिल नहीं कर पा रहे हो तो आप जाकर के कंप्यूटर सेंटर में फिल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मोबाइल से फॉर्म फिल करने में कुछ भी ज्यादा पूछता नहीं है। आप कहाँ से पढ़ाई की हो यही सब पूछेगा, आप कितना पढ़ाई की हो, आपका नाम क्या है, पापा का नाम क्या है, मम्मी क्या है, नाम क्या है, नेशनलिटी क्या है, इंडियन हो कि नहीं, यही सब तो पूछता है दोस्तों। डेट ऑफ बर्थ क्या है, और इससे ज्यादा कोई एक्स्ट्रा जानकारी नहीं पूछता है। तो ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के बारे में कोई घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना है दोस्तों। किसी भी प्रकार की समस्या है तो कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए दोस्तों।
और डेली नई नई गवर्नमेंट जॉब की अपडेट के लिए जुड़ जाइए मेरे चैनल के साथ, ठीक है। टेलीग्राम चैनल में डेली नई नई लिंक, नई नई गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन के लिए जुड़ जाइए वहां पे, ठीक है। आज के लिए बस इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी के अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।